नमस्कार। महापुरुषों का कहना है कि कविता हमें बेहतर इंसान बनने में सहायता करती है। इसलिए ये ज़रूरी लगता है कि कविता सब तक पहुँचे, सब कविता को जाने और समझें। विशेष रूप से हमारी युवा होती पीढ़ी, अर्थात किशोर बच्चे कविता से निकटता बनाएँ तो एक बेहतर समाज के निर्माण में उनकी भूमिका सार्थक हो सकती है। किंतु ऐसा तभी संभव है जब हम ये जान लें कि कविता है क्या। कविता का एक छोर जहाँ कल्पना को आकाश की ऊंचाइयों तक ले जाने की क्षमता रखता है, वहीं जीवन का यथार्थ कविता को धरातल पर लाकर खड़ा कर देता है। यही अंतर्विरोध ही कविता का जनक है। कविता का भाव जगत छात्रों के लिए हमेशा से जिज्ञासा का कारण बनता रहा है। इस श्रृंखला के कार्यक्रमों में उनकी इन्हीं जिज्ञासाओं का उत्तर खोजने का प्रयास किया गया है।
विद्यार्थियों, सबसे पहले परिचय। मैं हूँ हरिमोहन शर्मा, दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में पढ़ाता रहा हूँ। मेरे साथ हैं डॉक्टर अजय तिवारी। आप दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग से सेवानिवृत्त आचार्य हैं और नई पीढ़ी के सशक्त आलोचक हैं। इनकी अनेक आलोचनात्मक कृतियाँ प्रकाशित हुई हैं और इधर भी लगातार लेखन कार्य में रत हैं। मैं आपका स्वागत करता हूँ डॉक्टर तिवारी।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
आइए सबसे पहले सुनते हैं केशव की कविताओं का पाठ। प्रस्तुत है केशवदास की कविताएँ। पहला पद है सरस्वती वंदना। बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए, ऐसी मति कहों धो उदार कौन की भई। देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषिराज तप वृद्ध, कही कही हारे सब कही न केहू लई। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत हैं, केसोदास केहू न बखानी काहू पै गई। बरने पति चारिमुख, पूत बरने पांच मुख, नाती बरने षटमुख, तदपि नई नई, तदपि नई नई।
तदपि नई नई।
दूसरा पद है पंचवटी वन वर्णन। सब जाति फटी दुख की दुपटी कपटी न रहें जह एक घटी।
निघटी रुचि मीचु घटी हूँ घटी, जग जीवन जतीन की झूठी तटी। अघ ओघ की बेरी कटी बिकटी, निकटी प्रकटी गुरु ज्ञान गटी। चहु ओरन नाचती मुक्त नटी, गुण धूर जटी, बन पंचवटी।
गुणधूर जटी बन पंचवटी, वाह।
तीसरा पद है अंगद रावण संवाद। सिंधु तरियों उनको बन रातों पे धनुरेख गई न तरी। बांधे बांधत सो न बनियो, उन बारिधि बाँध के बाट करी। अजहूं रघुनाथ प्रताप की बात, तुम्हें दस कंठ न जानी परी। तेलनि तूलनि पूछ जरी न जरी जरी लंक जराई जरी।
वाह। नजरी जरी लंक जराए जरी। बहुत अच्छा पाठ किया डॉक्टर साहब आपने, और तीन तरह के भावों को स्पष्ट करने में इस पाठ से बड़ी सहायता मिलेगी।
धन्यवाद। जी डॉक्टर तिवारी, अब हम इस पर बातचीत शुरू करते हैं।
अवश्य।
इससे पहले आ, क्या ही अच्छा हो कि आप केशव दास का कुछ संक्षिप्त परिचय हमारे दर्शकों को दे दें।
हाँ, बात सही है। केशव अपने ढंग के अनोखे कवि हैं।
जी।
अकबर के काल में एक तरफ़ तुलसी और दूसरी तरफ़ केशव, ये दो महाकवि हुए।
हम्म हम्म। अच्छा।
केशव की विशेषता ये थी कि केशव अपने को भक्त नहीं मानते थे, कवि मानते थे।
हम्म हम्म। अच्छा।
बड़ी प्रसिद्ध किंवदंती है कि अकबर ने केशव को आमंत्रित किया तो वहाँ पहुँच के जब अकबर ने सवाल किया कि इस समय का सबसे बड़ा कवि कौन है, तो केशव ने कहा मैं हूँ।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने पूछा कि तुलसीदास भी इसी समय हैं, तुलसीदास को आप नहीं मानते?
जी।
तो उन्होंने कहा तुलसीदास भक्त हैं, कवि मैं हूँ।
हम्म। अच्छा।
और इस तरह भक्त से अलग कवि की एक अपनी पहचान, अपनी सत्ता उन्होंने स्थापित करने का आग्रह प्रदर्शित किया।
हाँ हाँ।
तो केशव इस तरह अपनी एक अलग धारा स्थापित कर रहे हैं जो एक कवि की के रूप में पहचान बनाने वाली चेष्टा है।
जी।
ये उनकी पहली चीज थी।
हम्म हम्म।
और कवि का मतलब हुआ कि काव्य शास्त्र का पारंगत, उसका विशेषज्ञ।
हम्म।
संभवतः उसी विशेषज्ञता के कारण उन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा गया।
अच्छा।
तो हालाँकि कठिन काव्य का प्रेत में निंदा का भाव नहीं है, तो उनकी विशेषता का स्वीकार है एक प्रकारांतर से, इसकी चर्चा बाद में हम लोग करेंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। जी जी जी। हम्म।
एक रोचक प्रसंग केशव के बारे में है जिससे सभी लोग परिचित हैं, उसका उल्लेख करना अच्छा है कि काफ़ी अवस्था हो गई थी और श्रृंगार के कवि थे, पनघट पे बैठे हुए थे, युवतियों ने उन्हें बाबा कहा तो केशवदास को बड़ा क्षोभ हुआ और वो बड़ा प्रसिद्ध दोहा है उनका, केशव केसन अस्करी जस अरिहु न कराई, चंद्रवदन मृगलोचनी बाबा कही कही जाए।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो केशव इससे लगता है कि हास्य भी उनके अंदर परिहास की वृत्ति थी उनके अंदर जो उनकी इन कविताओं में भी हमें हाँ बहुमुखी प्रतिभा के थे तो वो वो बहुमुखता उनकी इन संकलित कविताओं में भी झलकती है।
वैसे भी बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। जी जी। दिखाई देती है। हम्म।
दूसरी बात केशव के बारे में जो बहुत ज़रूरी है कहना वो ये है कि केशव ओरछा नगर में पैदा हुए थे।
जी। अच्छा।
बाकी कवियों का कुछ गाँव से लोक संस्कृति से संबंध था और इसकी बराबर चर्चा होती है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन केशवदास नगर के रहने वाले थे और नागर कवि थे और वे अपने इस नागर होने पर गर्व करते थे, इसका आग्रह भी करते थे।
वैसे भी दरबारी कवि थे तो नगर में ही दरबार।
नहीं, दरबार के तो कवि और भी थे जो ग्राम संस्कृति से आए थे और ग्राम जीवन के प्रति उनके मन में अनुकूल भाव था।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
केशव अकेले कवि हैं जो अपने नागर होने का आग्रह रखते हैं और इसलिए प्रायः देखा जाता है कि वे गाँव का, गाँव के लोगों का, गाँव की स्त्रियों तक का उपहास करते हैं।
जी। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो नागरिकता, नागरपन, ये केशव का अपना एक गुण है जो दूसरे कवियों से उन्हें बिल्कुल अलग करता है।
हम्म हम्म। अच्छा। अलग करता है।
एक छोटी सी बात का उल्लेख और करना चाहिए, क्योंकि तुलसी और केशव और दोनों एक दूसरे को जानते थे।
जी। जी जी जी।
रामचरित मानस के समक्ष एक चुनौती पेश करने के लिए या उसे चुनौती मानकर एक दूसरा उदाहरण पेश करने के लिए उन्होंने रामचंद्रिका लिखी थी।
हम्म। हम्म हम्म। जी। अच्छा।
और वो पूरा रामकथा का वृत्तांत यहाँ भी है अपने ढंग से, लेकिन मानस के वजन पर लिखे जाने पर भी मानस से इसका बुनियादी अंतर इस बात में था कि मानस के केंद्र में भक्ति का विचार है और केशवदास की कविता में ऐसा कोई विचार नहीं है, उसमें कौशल है।
जी जी जी। जी। हम्म हम्म। जी। हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो एक तरफ भक्ति, आस्था, विचार और दूसरे तरफ विचार, भक्ति, आस्था की जगह कौशल, काव्यात्मकता, चमत्कार, आचार्यत्व जिससे चमत्कार का संबंध है।
हम्म हम्म। आचार्यत्व होने के नाते। हम्म हम्म। जी।
तो ये दो तरह की काव्य प्रणालियाँ मध्यकालीन हिंदी में दिखाई पड़ती हैं। उनमें एक के सिरमौर अगर तुलसीदास हैं तो दूसरे के सिरमौर केशवदास हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी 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 जी।
ये दूसरी बात जिस पर हमें बहुत ध्यान देना चाहिए। यहाँ एक चीज़ का उल्लेख और करना उचित है कि संस्कृत काव्यशास्त्र की परंपरा का हिंदी में उपयोग और उसकी विधिवत स्थापना अगर किसी कवि ने सबसे पहले की तो वो केशवदास थे, और इस लिहाज से भी केशवदास हमेशा महत्वपूर्ण माने जाएँगे।
जी। जी। हम्म। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
इसके अतिरिक्त केशव के बारे में एक जो बहुत महत्वपूर्ण जानकारी बच्चों को होनी चाहिए कि मूल रूप से ब्रज भाषा के कवि थे, लेकिन उनकी ब्रज भाषा पर संस्कृत का और चूंकि बुंदेलखंड में पैदा हुए थे तो बुंदेली का, इनका बहुत गहरा असर है।
जी। हम्म। हाँ। अच्छा। हम्म।
तो ब्रजभाषा होते हुए भी उस ब्रजभाषा में पुरानी और नई और बोलियों और भाषाओं का प्रभाव संस्कार दिखाई पड़ता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
इसलिए भी केशव एक अलग तरह के प्रयोग के कवि हमारे सामने बन के आते हैं और इसलिए हिंदी में केशवदास का अपना स्थान है जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता।
हम्म हम्म। अच्छा। जी जी जी। डॉक्टर साहब आपने बहुत अच्छा परिचय दिया केशव दास का।
धन्यवाद।
इससे केशव की कविताई को समझने में काफ़ी मदद मिलेगी। अब हम उनके पदों पर थोड़ा विचार करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं।
अवश्य डॉक्टर साहब, अवश्य,
उनका पहला पद है सरस्वती वंदना। कवि क्यों ऐसा समझता है कि देवी सरस्वती की उदारता का गुणगान नहीं किया जा सकता?
क्योंकि उसी पर यह सारी बात कही गई है।
जी।
इसलिए कि देवी सरस्वती की महिमा अपार है और मनुष्य की बुद्धि सीमित है, तो उस सीमित बुद्धि से उस अपार महिमा का वर्णन करना मनुष्य के लिए संभव नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
मूल बात यह है।
हम्म हम्म।
आ, कहते हैं ना कि बानी जगरानी की उदारता बखानी जाए, ऐसी मति कहो धो उदार कौन की भई।
जी। हम्म। कौन की भाई? जी।
इतनी उदार मति, इतनी बड़ी व्यापक मति किसकी हो गई है कि इस जगरानी की, वाणी जगरानी, वाणी सरस्वती की उदारता का वो वर्णन कर सके।
हम्म। हम्म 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 हम्म। जी।
और इस तरह बुद्धि की सीमा और सरस्वती की महिमा का कंट्रास्ट उन्होंने उपस्थित किया है।
हम्म। अच्छा।
कह सकते हैं आप कि इसमें एक तरह की अतिशयोक्ति से काम लिया गया है, लेकिन अक्सर होता है कि हम जिसकी प्रशंसा करते हैं उसके लिए अतिशयोक्ति का सहारा लेते हैं और इससे एक चमत्कार पैदा होता है जो इस कविता में है।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म हम्म। पर केवल क्या चमत्कार ही है, क्योंकि इसी पद में कहा गया है कि भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है केशवदास, केहू न बखानी काहू पै गई। तो ये भावी भूत वर्तमान के माध्यम से क्या कहना चाहता है, क्या संकेत देना चाहता है कवि?
हम्म। हाँ, ठीक बात है। और इतना ही नहीं, भावी भूत वर्तमान के बाद वो कहते हैं बरने पति पंचमुख, पूत बरने बरने पर चार मुख, पूत बरने पंच पंचमुख और यति बरने नाती बरने षटमुख, तदपि नई नई।
जी। जी। पांच मुख। जी। जी जी।
तो पंचमुख चतुर्मुख ब्रह्मा जो सरस्वती के बाद में पति हो गए थे, और पंचमुख शिव और षटमुख कार्तिकेय, तो पति और उनके पुत्र और नाती ये सब भी वर्णन करते हैं।
तभी हाँ। जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा।
तो
मतलब कोई चार मुख से, कोई पांच मुख से, कोई छह मुख से।
पांच मुख से कोई छह मुख से, तो एक तो उसमें दोनों बातें हैं, अतीत से वर्तमान तक इतनी बार सरस्वती की महिमा का वर्णन किया गया है, फिर भी उनमें कुछ नए गुण प्रकट हो जाते हैं, उनमें गुण का अक्षय भंडार है और इसलिए वो नित्य नवीना है और उनका रूप इन इन प्रशंसाओं में बांधा नहीं जा सकता।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। ओ। अच्छा।
इसीलिए परिकल्पना शतरूपा की भी है उनके साथ। और दूसरा इसमें संकेत यह है, देखिए आप, एक रूप में बंधा हुआ नहीं है उनका व्यक्तित्व।
अच्छा। ये शतरूपा क्या है डॉक्टर साहब? अच्छा, सैकड़ों रूपों में बंधा।
दूसरा पक्ष सैकड़ों रूपों में जो जिनको आप हमेशा, जिनको पकड़ नहीं सकते, पर इतने रूप हैं, आप जिन जिन रूपों को देखें उसके अलावा भी उनके और रूप हैं।
जी, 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 जी। अच्छा। और जी।
तो जिन गुणों की आप प्रशंसा करते हैं उनके अलावा नए गुण प्रकट हो जाते हैं, तो इसलिए वो नित्य नवीना है।
जी, जी। हम्म। अच्छा।
ये नित्य नवीना का एक अर्थ संदर्भ है।
हाँ, हाँ।
एक दूसरा संदर्भ भी आप देखें, उनके पति हैं, उनके पुत्र हैं, उनके पौत्र हैं, इसके बावजूद वो नई नई हैं।
जी। हाँ। जी। जी। हम्म। हम्म।
तो जैसे चिरकुमारी की अवधारणा है, तो सरस्वती आप जानते हैं, सरस्वती चिरकुमारी भी मानी गई हैं।
हम्म, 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 हम्म। जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ।
तो पति पुत्र नाती के बावजूद वो चिरकुमारी हैं। और इस तरह का विचार, इस तरह की अवधारणा भारतीय समाज के बाहर भी रही है, ईसाइयत में भी वर्जिन का एक कॉन्सेप्ट है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
तो संसार में मनुष्य ने अपने देवी देवताओं की महत्ता और गरिमा प्रतिष्ठित करने के लिए इस चिरकुमारी का भी एक विचार रखा है, जो यहाँ सरस्वती के साथ जुड़ा हुआ है।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। रखा है। क्या बात। हम्म, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
तो दोनों अर्थ संदर्भ इसमें निहित हैं, इसलिए ये छंद अपने में महत्वपूर्ण हो जाता है।
जी, जी। जी। क्या बात है डॉक्टर साहब, आपने इस पद को तो बहुत अच्छे से समझाया। अब ये दूसरा पद है पंचवटी वन वर्णन। इस दूसरे पद में प्रकृति का वर्णन तो बहुत अच्छा किया गया है, लेकिन इसकी मार्मिकता दिखाई नहीं देती, इसका क्या कारण है?
<laughs> बात तो आपने थोड़ा उलझन वाली की है, और इसके बारे में हिंदी के सबसे विश्वसनीय आचार्य रामचंद्र शुक्ल का स्मरण करना उचित होगा।
जी। क्या बात है जी।
उन्होंने कहा कि राम की कथा तो वन्य जीवन की है, राज्य से दूर, वन में सामान्य लोगों के बीच, वनवासियों के बीच, जहां हार्दिकता उनके अनुभव का मूल घटक है।
हम्म, हम्म। रन। जी, जी, बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जी।
लेकिन केशव नागर कवि हैं, तो उनका अनुभव दरबार और दरबारी वातावरण से जुड़ा हुआ है।
हाँ, आपने पहले भी कहा। हाँ, हाँ, हाँ।
तो अनुभव की दोनों भूमियां
अच्छा।
काफ़ी दूर हैं, तो इसलिए जब केशव उस तरह का वर्णन करते हैं तो उसमें वो मार्मिकता, वो स्वाभाविकता थोड़ा सा कम हो जाती है।
हम्म। जी। आ।
लेकिन उस कमी को केशव अपने कौशल से किस तरह से दूर करते हैं, इसका उदाहरण ये छंद है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इसलिए आप देखें कि सब जाति फटी दुख की दुपटी कपटी न रहे जहां एक घटी।
अच्छा। जी।
तो ये पढ़ने का जो सौंदर्य है, जो इसका आनंद है, इसमें जो चमत्कार है, ये उस कमी को थोड़ा सा दूर कर देता है, और यही केशव का कमाल है।
हाँ। क्या बात है। जी, जी, जी। हम्म, हम्म। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, इसी पद में तीसरी पंक्ति में आता है अघ ओघ की बेरी कटी बिकटी निकटी प्रगटी गुरु ज्ञान गटी।
गुरु ज्ञान गति।
क्या बात है।
अब इसमें अघ ओघ गुरु ज्ञान गटी या बेरी का कटना।
देखिए, अघ ओघ तो अघ ओघ तो महापाप या बहुत सारा पाप जो मिलके एक पाप का भंडार बन जाए, और गटी यानी गठरी, ज्ञान की गठरी, और वो गठरी छोटी मोटी नहीं है, गुरु ज्ञान है।
हाँ हाँ। जी। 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 अच्छा। हम्म।
तो वहाँ यहाँ वो कहना चाहते हैं कि इस पंचवटी में आने के बाद अब भक्त नहीं है, लेकिन बात तो कहीं भक्ति के नज़दीक जाती है कि पंचवटी में आने के बाद महापापों की बेड़ी कट जाती है।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। क्या बात है।
तो क्योंकि अघ ओघ की बेरी कटी, उसकी बेड़ी कट गई, ठीक है।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
और जो इस इस बेड़ी के कट जाने के बाद जो गुरु ज्ञान है, यानी जो बड़ा महत्वपूर्ण ज्ञान है, महान ज्ञान है, उसकी गठरी आ जाती है, यानी बड़ा गुरु ज्ञान भी काफी मात्रा में आ जाता है, यहाँ ज्ञानी हो जाता है आदमी।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी। हम्म। अच्छा।
तो इसका परिणाम क्या है, माने वो प्रकट होकर सामने आ जाता है।
हम्म। जी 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 जी।
तो यानी यहाँ आने पर आदमी ज्ञान युक्त हो जाता है और पाप मुक्त हो जाता है।
अच्छा। ओह, क्या बात है।
तो जो ज्ञान युक्त और पाप मुक्त होना है, ये इस छंद के द्वारा वो प्रकट करते हैं।
हम्म हम्म।
एक तो बात ये है, लेकिन दूसरी बात आप देखें कि ये जो ज्ञान युक्त होना है, आप तुलसीदास हो, सूरदास हो, कबीरदास हो, वो सिर्फ ज्ञान की बात कभी नहीं करते।
जी जी। हम्म। हम्म हम्म। जी।
केशवदास ज्ञान की बात आग्रहपूर्वक करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
ये जो बौद्धिकता का आग्रह है, ये केशवदास को मध्यकालीन कवियों में बहुत आधुनिक बनाता है।
जी। हम्म।
यानी केशव की जो आधुनिकता है वो और लोगों की आधुनिकता से भिन्न बौद्धिकता के साथ जुड़ी हुई है, और ये बौद्धिकता वहां से लेके नई कविता तक चली आती है आधुनिक काल में।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा, आधुनिक काल में। ओह।
और संयोग की बात नहीं है कि उस बौद्धिकता का सबसे अधिक आग्रहपूर्वक प्रयोग करने वाले अज्ञेय केशव को अपना आदर्श कवि मानते हैं।
जी। जी जी, केशव की कविताएं पर उन्होंने लिखा भी है।
तो लेख लिखा है, तो वो बौद्धिकता केशव में यहां दिखाई पड़ती है जो आधुनिक काल तक।
जी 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 जी। क्या बात है डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छे से समझाया इसको। तीसरा पद अंगद रावण संवाद है। इस अंगद रावण संवाद में बांध्यो बांधत सो न बन्यो उन बारिधि बांध के बाट करी। अब इसमें ओज है, वीर रस है, परंतु इस ओज और वीर रस से भी अतिरिक्त कुछ विशेषता है।
हाँ हाँ बिल्कुल है। आप अगर गौर करें तो उनका बंदर उनको बनरा सिंधु तरो, वो तो समुद्र लांघ के चला आया, और तुम धनुरेख गई न तरी, तुम लक्ष्मण रेखा नहीं, धनुष से खींची हुई लक्ष्मण रेखा नहीं पार कर सके।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म, हम्म,
तो कहाँ एक लक्ष्मण रेखा, कहाँ विराट समुद्र, तो तुम लक्ष्मण रेखा नहीं पार सके, वो समुद्र लांघ के चला आया।
जी।
इसी तरह आप पूरे में देखें कि उन्होंने इतना बड़ा बांध बांध दिया और रास्ता बना लिया समुद्र को बांध के, और तुम्हारी हालत क्या है, ठीक है ना।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो हाँ, लक्ष्मण रेखा नहीं पार कर पाए।
कि लक्ष्मण रेखा भी नहीं।
तो पूरे में वो ये बताते हैं तो हे दशकंठ, तुम रघुनाथ के प्रताप को अभी नहीं समझ उमझ रहे हो, और मजाक उड़ाते हैं पूरा कि बांधे वो बांधत सो न बने
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
उन बारिधि बाँध के बाट करी, तुम उस बंदर को जो समुद्र लांघ के आया था उसको बांधने की कोशिश करते रहे, तुम उसको बाँध तक नहीं पाए।
हम्म। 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 और उन्होंने समुद्र क्या बात है।
और हाँ समुद्र और अंत में कहते हैं कि उसकी पूंछ में तूलनी तूलनी पूंछ, तेल डाल के तुमने पूंछ को जलाया, लेकिन पूंछ तो नहीं जली, तुम्हारी सोने चांदी हीरे जवाहरात से जली हुई लंका जल के भस्म हो गई।
हम्म। हम्म। जी जी जी। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ तो इसी पंक्ति में जानना चाह रहा था कि इसमें तेलनी तूलनी पूंछ जरी न जरी जरी लंक जराई जरी जरी की बड़ी आवृत्ति हुई है।
तो हाँ मैं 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 पूरी बात कह दूँ तो, तो ये कि आप जरा देखें कि ये तो एक तरह से उसका मजाक उड़ाना हुआ, उसको चिढ़ाना हुआ, तो अंगद वहां रावण को चिढ़ा रहे हैं।
जी जी जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
इसमें आप देखें कि है तो ये वीर रस की कविता, ओज का गुण है, लेकिन ओज के साथ जो भाव रहता है उत्साह का या उसका, वो नहीं है, यहाँ व्यंग्य है।
जी। जी। हम्म। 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 उपहास जो आप कह रहे थे उपहास और व्यंग्य दोनों मिल गए हैं।
व्यंग्य व्यंग्य ही तो है, तो उपहास तो व्यंग्य से जुड़ा हुआ है, ये कोरा हास्य नहीं है।
ओह अच्छा अच्छा अच्छा। जी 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 जी।
तो यहाँ पर ओज के साथ, वीर के साथ व्यंग्य का समावेश किया है, ये एक नए तरह का प्रयोग है कला में।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा।
दूसरी बात आपने कही कि इसमें जो जरी की आवृत्ति है, तो आप जानते हैं कि कविता में लगभग सभी कवि एक ही शब्द का अलग-अलग अर्थ में बार-बार प्रयोग करते हैं, यानी आवृत्ति करते हैं, दोहराते हैं उसको, और यहाँ हर बार वो जो दोहराई गई है पदावली, तो उस पर अर्थ भी बदल जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। जी। जी। अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म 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 हम्म।
जरी जड़ी मैंने जड़ा हुआ, जराई जरी, और जलना, तो और जरी की आवृत्ति से चमत्कार भी होता है, अर्थ का वैशिष्ट्य भी उत्पन्न होता है।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। माने अलंकार सामने आ गए हैं।
तो अलंकार है, ये यमक अलंकार है। हाँ, यमक यमक अलंकार है।
यमक अलंकार है। तो अनेक अलंकारों का प्रयोग किया है और एक और भाषा का चमत्कार भी पैदा हुआ है।
तो हाँ, वो अनुप्रास तो लगभग सब जगह है। भाषा का चमत्कार पैदा हुआ है।
मैं चाहता हूँ कुछ उनकी भाषा के बारे में आप दो बातें कहें।
भाषा के बारे में तो मैंने शुरू में भी कहा, और यहाँ भी हम देख रहे हैं कि आप देखें कि सभी छंदों में बानी जगरानी की उदारता, बानी जगरानी एक तरह का चमत्कार है।
जी। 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 हाँ हाँ। जी। हाँ।
सब जाति फटी दुख की दुपटी कपटी फिर घटी, तो ये जो एक तरह का ये छह का अनुप्रास किस्म का है कि अनेक एक ही पदावली की आवृत्ति बार बार है, तो अनुप्रास का बड़ा चमत्कार है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फिर इसमें इसका चमत्कार है, यमक का चमत्कार है, तो अनेक अलंकारों का चमत्कार है, और साथ साथ इनकी भाषा काफ़ी चलती हुई भाषा है, और वो चलती हुई भाषा समझने में बाधा कहीं नहीं आती है।
हम्म हम्म। जी जी जी। अच्छा।
सबसे बड़ी बात यह है।
हम्म हम्म हम्म। जी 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 जी।
तो आप देखें, अब प्रताप दसकंठ, ये तत्सम शब्दावली है, तत्सम तत्सम शब्दावली भी है।
जी जी। हाँ। भी है जैसा आपने बताया था कि जी जी।
तो भाषा और कौशल में केशवदास की विशेषता इन तीन छंदों से हमारे सामने स्पष्ट हो।
जी। क्या बात है। डॉक्टर साहब आपने केशव के पदों को जितनी सरलता से समझाया है और उसके मार्मिक स्थलों को उद्घाटित किया है, इससे हमारे विद्यार्थियों को निश्चय ही बहुत लाभ हुआ होगा, ऐसी मेरी आशा है। हमारे साथ बहुमूल्य जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।